नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand_dharma_sunmarg। साल 2021 में जितिया व्रत के बारे में कब है और कब पारण करें, आइए जानते हैं विस्तार से। इस बार जितिया व्रत पूरे 33 घंटे का है। तो शुभ मुहूर्त क्या है, किस दिन मनाएंगे, किस दिन नहाई खाए है, किस दिन आप पारणा करेंगे। देखिए, हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को Jivitputrika_व्रत रखा जाता है, जिसे हम जितिया व्रत भी कहते हैं। इस दिन माताएं अपने संतान की लंबी उम्र के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए यह व्रत रखती हैं और इसे सभी व्रतों में सबसे ज़्यादा कठिन व्रत माना जाता है। माताएं अपने संतान की खुशहाली के लिए जब जितिया व्रत निराहार रूप से, निर्जला रूप से रखती हैं तो यह व्रत और भी कठिन हो जाता है। और इस बार ये पावन व्रत 28 सितंबर को शुरू होगा और 30 सितंबर तक चलेगा। तो Jivitputrika_व्रत 28 सितंबर को ही नहाए खाए के साथ शुरू हो जाएगा और 29 सितंबर को पूरे दिन निर्जला व्रत रखा जाएगा और 30 सितंबर को पारण किया जाएगा व्रत का। क्योंकि Jivitputrika_व्रत संतान की प्राप्ति, उसकी लंबी आयु की कामना के लिए किया जाता है, तो धार्मिक मान्यता के अनुसार इस व्रत को करने से संतान के तमाम कष्ट दूर हो जाते हैं और संतान दीर्घायु होता है। लेकिन इस व्रत का शुभ मुहूर्त इस बार थोड़ा सा अलग है, तो चलिए जान लेते हैं विस्तार से। देखिए, जो आश्विन कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है वो 28 सितंबर मंगलवार की शाम छः बजकर सोलह मिनट से शुरू हो जाएगी और अष्टमी तिथि जो समाप्त होगी वो 29 सितंबर की रात आठ बजकर उनतीस मिनट पर शुरू हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। तो 28 सितंबर के छः बजकर सोलह मिनट के पहले ही आप तमाम कार्य कर लें और यहाँ से आपका उपवास शुरू होता है और अगले दिन यानी कि 29 सितंबर को आपका व्रत रहेगा और 30 सितंबर को सुबह सूर्योदय के बाद आप कभी भी पारणा कर सकती हैं। तो बहुत सिंपल है। लेकिन इस व्रत में चूंकि भगवान जीमूतवाहन की पूजा की जाती है और आप अगर घर में कुश से बनी हुई जीमूतवाहन की प्रतिमा वगैरह स्थापित करती हैं तो अच्छी बात। इस व्रत में मिट्टी और गाय के गोबर से chilho और सियारिन की मूर्ति भी बनाई जाती है। उनके माथे पर लाल सिंदूर और टीका लगाया जाता है और पूजा समाप्त होने के बाद Jivitputrika_व्रत की कथा सुनी जाती है और पारण के बाद दान दक्षिणा देने के बाद आप डलिया का प्रसाद खाकर पारण करते। तो ये व्रत चूंकि 28 सितंबर नहाए खाए से ही शुरू हो जाएगा और दूसरे दिन निर्जल व्रत रखेगा। इस दिन कुल्ला भी नहीं किए जाते हैं, मुंह में पानी भी नहीं लेना, ब्रश भी नहीं करना है, दिन भर शांत रहें, चुप रहें। और यह व्रत 28 सितंबर से शुरू होकर 30 सितंबर तक चलेगा। 3 दिन का यह व्रत सबसे ज़्यादा कठिन व्रतों में से एक है और संतान की लंबी आयु, निरोगी जीवन, सुखी जीवन रहने की कामना से ये व्रत किया जाता है। और मान्यता है अगर कोई इस व्रत की कथा को भी सुनता है तो उसके जीवन में कभी संतान वियोग नहीं होता। तो 33 घंटे का व्रत है। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। महादेव सबका कल्याण करें।